हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही है। बच्चों class-12th Chemistry Ncert में Chapter-6 स्टार्ट कर रहा हूं, हैलोएल्केन एवं हैलोएरीन। इसके पहले यदि बात करें बच्चों, जो प्रीवियस सिलेबस था उसमें चैप्टर 10 में था। किसमें था? चैप्टर 10 में। तो आप कंफ्यूज मत होना, क्योंकि अब नए एनसीईआरटी के आधार पर 2024 के सिलेबस के आधार पर ये Chapter-6 है। ओके, कहाँ की बात करें बच्चों? 12th Chemistry की बात कर रहे हैं। आज पूरा ही बेसिक है। आज से यदि कोई कह दे कि इससे कोई क्वेश्चन एग्जाम में आएगा, यानी आज के इस लेक्चर से, तो एग्जाम में तो नहीं आएगा, लेकिन पूरे चैप्टर का रूपरेखा आज आप लोग यहाँ पे सीखने वाले हैं। तो प्लीज वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि यदि आपको यही पता नहीं है कि हैलोएल्केन कैसे बनेगा, हैलोएरीन कहाँ से बनेगा, तो फिर आप भैया कितना भी इसका रिएक्शन पढ़ लो, समझ में नहीं आने वाला। इसलिए आप लोगों को लास्ट तक देखना है। आज हम उसे यदि हैलोएल्केन शब्द से यदि आपसे कोई पूछे कि भाई साहब हैलोएल्केन है क्या, हैलो मतलब होता है हैलोजन तत्व। देखो सीधा फंडा, हैलो मतलब होता है बच्चों हैलोजन तत्व, और हैलोजन तत्व मतलब, हैलोजन तत्व का मतलब किस समूह का तत्व? 17वें समूह का तत्व। फसल वरीय फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन, ये हैलोजन तत्व हैं। और एल्केन मतलब C N H two N plus two, ये आपका एल्केन है। तो कहीं ना कहीं एल्केन और हैलोजन तत्व आपस में मिलते हैं, यानी एल्केन से हाइड्रोजन निकलता है और हैलोजन तत्व जुड़ता है तो आपका बनता है हैलोएल्केन। खैर ये तो हमारा मेन टॉपिक है इस चैप्टर का। और हैलो एरीन्स, इसी प्रकार से एरीन ग्रुप, जैसे बेंजीन रिंग के साथ हैलोजन तत्व जुड़ जाए तो वो हैलो एरीन कहलाता है। लेकिन उसके पहले हम कुछ बेसिक चीजें समझते हैं कि ये जो हैलोएल्केन बनता है वो हाइड्रोकार्बन से बनता है। हाइड्रोकार्बन भी दो प्रकार के होते हैं, एक संतृप्त एक असंतृप्त हाइड्रोकार्बन, संवृत विवृत हाइड्रोकार्बन। ये सब चीजें हम चर्चा करेंगे आज के इस लेक्चर में। तो हाइड्रोकार्बन किसे कहते हैं, शब्द से अर्थ निकालो। हाइड्रो मतलब होता है हाइड्रोजन, ठीक है, और कार्बन आपको पता ही है बच्चों एक एलिमेंट है जिसका परमाणु क्रमांक 6 है, ठीक। तो एक ऐसे यौगिक जो हाइड्रोजन और कार्बन से मिलकर बने हुए हैं उन्हें हम हाइड्रोकार्बन कहते हैं। जो भी यौगिक होगा यदि वो केवल हाइड्रोजन और कार्बन से मिलकर बना है तो आपका हाइड्रोकार्बन कहलाता है। हाइड्रोकार्बन किसे कहेंगे? ऐसे यौगिक जो केवल हाइड्रोजन व कार्बन से मिलकर बने होते हैं हाइड्रोकार्बन कहलाते हैं, ठीक है। मतलब आपका एक हाइड्रोजन हो गया और कार्बन हो गया, इनकी संख्या कितनी भी हो सकती है। यहां पर हम दो परमाणु की बात कर रहे हैं, हाइड्रोजन परमाणु और कार्बन परमाणु। जब आपस में मिलकर के यौगिक का निर्माण करते हैं तो ये हाइड्रोकार्बन कहलाते हैं, क्योंकि हाइड्रोकार्बन से ही हैलोएल्केन या हैलोएरीन का उत्पन्न होता है।
ठीक है, मतलब कहीं ना कहीं हैलोएल्केन और हैलोएरीन कहां से प्राप्त होते हैं, तो हाइड्रोकार्बन से ही प्राप्त होते हैं, इसलिए हम हाइड्रोकार्बन स्टार्ट कर रहे हैं। हाइड्रोकार्बन, अब आप कहोगे सर ये इलेवेंथ का सिलेबस, हाँ बच्चों, क्योंकि बेसिक चीज आपको इलेवेंथ से ही उठानी पड़ती है, इसलिए तो हमेशा कहा जाता है कि इलेवेंथ क्लास में आप लोग अच्छे तरीके से तैयार करें, लेकिन तब समझ में आता नहीं, लोगों को पता ही नहीं चलता कि इसका क्या उपयोग है आगे, और ट्वेल्थ में फिर आकर के इलेवेंथ क्लास का सिलेबस पढ़ना पड़ता है। हाइड्रोकार्बन मुख्यतः दो भागों में विभाजित किया जाता है, एक विवृत श्रृंखला मतलब खुली श्रृंखला जिसमें चक्र ना हो, अचक्रीय हाइड्रोकार्बन जिसे बोलते हैं, इसे हम एलिफेटिक हाइड्रोकार्बन भी कहते हैं। और एक बंद श्रृंखला वाले हाइड्रोकार्बन की बात करते हैं, उसे हम संवृत बोलते हैं। ठीक है, जैसे मैं यहां पे कह दूं कि यहां पे आपका है C H three, C H two, C H three, carbon की संख्या तीन है तो इसका नाम है प्रोपीन। क्या है? प्रोपीन। तो एक प्रकार से सीधी श्रृंखला वाली है, मतलब इसमें किसी प्रकार से बंद संरचना नहीं है, तो ये विवृत श्रृंखला वाले हाइड्रोकार्बन कहलाए। कोई बात नहीं, आगे देखिएगा, वहीं पे मैं यदि एक बेंजीन रिंग बना दूं कुछ इस प्रकार से, इसका सूत्र है बच्चों सी सिक्स एच सिक्स, तो ये क्या कहलाएगा? संवृत, मतलब बंद संरचना वाले हाइड्रोकार्बन। मतलब हाइड्रोकार्बन के दो भाग हैं, एक विवृत मतलब खुली हुई श्रृंखला वाली, एक हाइड्रोकार्बन जिसकी श्रृंखला खुली है तो आपका हो जाएगा विवृत श्रृंखला वाली हाइड्रोकार्बन। ठीक है, वहीं पे हम बंद की बात करते हैं जिसमें जैसे आपने बेंजीन रिंग समझा बंद है। अब इस विवृत श्रृंखला वाले हाइड्रोकार्बन को यदि हम समझें तो आप लोगों ने पढ़ा होगा एल्केन, एल्कीन, एल्काइन। पढ़ा है बच्चों क्या? नहीं पढ़े तो आज समझेंगे, कोई बात नहीं है, यहां पर थोड़ा समझिएगा। सबसे पहले हम बात करते हैं एल्केन की। एल्केन का फार्मूला क्या होता है बच्चों? एल्केन का फार्मूला होता है C N H two N plus two. समझने की कोशिश करेंगे तभी आप समझ पाएंगे, यदि आप सोचेंगे ऐसे ही आसानी से तो फिर दिक्कत हो जाएगा। एल्कीन का होता है C N H two N, और बच्चों यदि हम बात करें एल्काइन का, तो एल्काइन का होता है C N H two N minus two. ये एल्केन है। इसमें भी आपको मैं बता दूं कि ये जो एल्केन होता है इसे हम बोलते हैं संतृप्त, क्योंकि एक सिंगल बॉन्ड होता है। यदि उसमें द्विबंध या त्रिबंध है, एल्काइन में कार्बन कार्बन के बीच, एल्काइन में कार्बन कार्बन के बीच तीन बंध होता है, एल्कीन में द्विबंध होता है, और एल्केन में कार्बन कार्बन के बीच एक सिंगल बॉन्ड होता है। ठीक है, तो ये आपका संतृप्त हाइड्रोकार्बन कहलाता है, जिसे हम एल्केन या पैराफिन के नाम से जानते हैं, और ये आपका कहलाता है असंतृप्त हाइड्रोकार्बन। क्या कहलाता है बच्चों? असंतृप्त हाइड्रोकार्बन। मतलब आपका यहां पे मैं आपको बताया कि विवृत श्रृंखला वाले हाइड्रोकार्बन, विवृत श्रृंखला का मतलब खुली श्रृंखला वाली हाइड्रोकार्बन। खुली श्रृंखला वाले हाइड्रोकार्बन के भी दो भाग होते हैं, खुली श्रृंखला वाले हाइड्रोकार्बन के भी दो भाग होते हैं। वो कौन कौन से दो भाग हो गए? एक तो आपका बच्चों संतृप्त, संतृप्त हाइड्रोकार्बन, ठीक है, और दूसरा आपका असंतृप्त हाइड्रोकार्बन। ठीक, समझने की कोशिश करेंगे कि जो हमारा बच्चों ये विवृत श्रृंखला वाले हाइड्रोकार्बन की बात कर रहे हैं, जिसे अचक्रीय हाइड्रोकार्बन या एलिफैटिक हाइड्रोजन, हाइड्रोकार्बन के नाम से जानते हैं, उसके भी दो भाग हैं। एक तो आपका संतृप्त हाइड्रोकार्बन और असंतृप्त हाइड्रोकार्बन। संतृप्त हाइड्रोकार्बन में एल्केन आता है, एल्केन जिसका फार्मूला होता है C N H two N plus two. इसके अंतर्गत आपका एल्कीन आता है, ठीक है। एल्कीन में कार्बन और कार्बन के बीच द्विबंध होता है C N H two N, और आपका एल्काइन भी असंतृप्त के अंतर्गत ही आता है, इसमें कार्बन कार्बन के बीच तीन बंध होता है C N H two N minus two. अर्थात जो हमारा विवृत श्रृंखला वाले हाइड्रोकार्बन है उसके दो भाग हो जाएंगे, एक संतृप्त हाइड्रोकार्बन जिसे एल्केन या पैराफिन के नाम से जानते हैं, और दूसरा बच्चों आपका हो जाएगा क्या, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन। ठीक है, लिखते चलेंगे, नोट्स बनाते चलेंगे। देखिएगा, विवृत श्रृंखला वाले हाइड्रोकार्बन, इन हाइड्रोकार्बन में कार्बन परमाणु खुली, सीधी या शाखायुक्त श्रृंखला में व्यवस्थित रहते हैं। जैसे हम बात करते हैं संतृप्त की, तो संतृप्त में कार्बन परमाणु आपस में एकल बंध से जुड़े रहते हैं। इनका समान सूत्र है C N H two N plus two. अब जैसे कार्बन की संख्या को व्यक्त करना है तो कार्बन की संख्या एक है तो इलेवेंथ क्लास में पढ़ा होगा आप मेथ, कार्बन की संख्या दो तो एथ, तीन है तो मेथ एथ प्रोप, फिर ब्यूट, चार है तो ब्यूट हो जाएगा, फिर पांच है तो पेंट, फिर छह है तो हेक्स, फिर hept oct non dec. Meth eth prop but pent hex hept oct non dec. देखो बच्चों, मेथ से एल्केन एन जोड़ना है तो मिथेन, एथ से एथेन, प्रोप से प्रोपेन, ब्यूट से ब्यूटेन, पेंट से पेंटेन, हेक्स से हेक्सेन। ऐसे में यदि आपसे एल्कीन की बात करूंगा बच्चों तो मेथ से मेथीन, एथ से एथीन, प्रोप से प्रोपीन, ब्यूट से ब्यूटीन, पेंट से पेंटीन, हेक्स से हेक्सीन। ऐसे में जब एल्काइन की बात करूंगा जिसे एसिटिलीन के नाम से जानते हैं तो मेथ का तो होता नहीं, एथ से एथाइन, प्रोप से प्रोपाइन, ब्यूट से ब्यूटाइन, पेंट से पेंटाइन, हेक्स से हेक्साइन। ये सब नाम इलेवेंथ क्लास में आपने पढ़ा है, आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए। ठीक, अब जैसे मैं कहता हूं कि एल्केन का फार्मूला क्या है, C N H two N plus two, सही है। कार्बन की संख्या एक, तो रखो एन की जगह एक, दो गुणे एक धन दो, तो सी एच फोर आया। कार्बन की संख्या एक को क्या बोलते हैं, मेथ, तो इसका नाम हो गया मिथेन।
क्या कहलाया? मीथेन कहलाया। इसी तरीके से जब कार्बन की संख्या दो रखो, दो तो सी टू, यहां पर दो दूना चार, दो छह, तो दो कार्बन, तो एच से एथेन। ठीक है, और वैसे नहीं समझ में आ रहा ना तो लॉजिक से मैं बताता हूं। हमेशा जैसे मान लीजिए दुगुना से दो अधिक कर देना बस। जैसे मेथेन में तो आप रखोगे तो सीधा सी एच फोर है, फिर जैसे हम एथेन में कार्बन की संख्या दो है, दो दूना चार दो छह, ठीक है। प्रोपेन में कार्बन की संख्या तीन है तो तीन दूना छह दो आठ। मतलब एल्केन ग्रुप में कार्बन की संख्या का नाम पता हो, जैसे कार्बन तीन है तो प्रोपेन होगा इसका, प्रोप से प्रोपेन। पहले आप एक से दस तक इसे याद तो कर लो, मेथ से मेथेन, एथ से एथेन, प्रोप से प्रोपेन, पर इनकी संख्या कार्बन की संख्या एक है तो मेथ, दो है तो एथ, तीन है तो प्रोप, चार है तो ब्यूट, पांच है तो पेंट, छह है तो हेक्स, सात है तो हेप्ट, आठ है तो आक्ट, नौ है तो नॉन, दस है तो डेक। तो meth eth prop but pent hex hept oct non dec, ये क्रम से सीधे माइंड में फिट होना चाहिए। अभी के अभी तैयार करना है, आगे चलकर आपको बहुत ज्यादा दिक्कत होगी। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री बहुत ज्यादा है 12th क्लास में बच्चों, इसलिए मैं बेसिक ला रहा हूं ताकि आप लोगों को समस्या ना जाए। पहला लेक्चर है, प्लीज आप लोग इसे अच्छे तरीके से समझें, इसे बकवास मत समझें इसे, क्योंकि इसके अलावा आप यदि सोचोगे कि डायरेक्ट हम ऑर्गेनिक में कूद जाएं तो फिर दिक्कत हो जाएगी ना। तो बेसिक चीज जो इलेवेंथ क्लास को उसे पढ़ना पड़ेगा, जो काम की चीजें हैं। ये एल्केन से ही बनता है एल्किल ग्रुप। अब यहां पर तो ठीक है ना, कार्बन की संख्या एक रखोगे तो एक रख दिया हमने, दो, दो एक कम दो धन दो चार हो जाएगा, फिर दो रखोगे तो दो हो जाएगा, दो दूनी चार दो छह हो जाएगा, फिर तीन रखोगे तो तीन हो जाएगा कार्बन की संख्या, तीन दूना छह दो आठ हो जाएगा, मतलब दुगने से दो अधिक। कार्बन की संख्या पांच होगा तो पांच दूना दस दो बारह, हाइड्रोजन बारह हो जाएगा। मतलब जितनी कार्बन है उसके दुगने से दो अधिक हाइड्रोजन रहेगा, ठीक है, एल्केन में सभी में। और जब एल्कीन की बात आ जाती है बच्चों, एल्कीन में ऐसा नहीं होता है, एल्कीन में सीधा दुगना रहता है। जैसे एल्कीन का मैं आपसे कहूं, एल्कीन, ठीक, C N H two N, तो सीधा आप कार्बन की संख्या दो रखो तो सी टू एच फोर, इसका नाम क्या हो जाएगा, दो कार्बन से आपका हो जाएगा एथीन। क्या हो जाएगा, एथीन। सी की संख्या, कार्बन की संख्या तीन है तो तीन दूना छह, इसका क्या हो जाएगा बच्चों, प्रोपीन। क्या हो जाएगा, प्रोपीन, ठीक है। कार्बन की संख्या चार तो सी फोर, चार दूना आठ, तो इसका क्या नाम हो जाएगा, ब्यूटीन, ठीक है। इसी तरह पेंटीन, हेक्सीन, हेप्टीन, ऑक्टीन। तो ये आपका संतृप्त हाइड्रोकार्बन है, लिख लो, नोट कर लो। यहाँ पे आगे भी मैंने लिख दिया है, कार्बन की संख्या सात तो हेप्ट, हेप्टेन से सी सेवन एच सिक्सटीन, सात दूनी चौदह दो अधिक हो जाएगा, फिर आठ दूनी सोलह दो अठारह हो जाएगा, नौ दूनी अठारह दो बीस हो जाएगा, दस दूना बीस दो बाईस हो जाएगा। तो ये पूरे एल्केन ग्रुप है, एक से दस तक याद करना बस।
भाई जब आप पढ़ोगे हैलोएल्केन में तो एल्किल हैलाइड नाम रहेगा, एल्किल हैलाइड, ओ हो हो, एल्किल हैलाइड, वो हैलोएल्केन का दूसरा नाम एल्किल हैलाइड। तो एल्किल समूह कहां से मिलता है? हमने कहा ये एल्केन है, methane, propane, butane, pentane, methane, ethane, propane, butane, pentane, hexane, heptane, octane, nonane, decane, ये क्या है? एल्केन ग्रुप है। लेकिन इसी से एल्किल ग्रुप भी बनता है बच्चों। एल्किल ग्रुप कैसे बनता है? जब एल्केन समूह से एक हाइड्रोजन निकल जाता है तो एल्किल ग्रुप बनता है। क्या कहा हमने? एल्केन समूह से एक हाइड्रोजन निकाल दो, एल्केन समूह से एक हाइड्रोजन निकाल दो। जैसे बच्चों मैंने कहा मीथेन, मीथेन का सूत्र क्या है? सी एच फोर, इससे एक हाइड्रोजन निकाल दो तो बचेगा C H three, single bond लगा देंगे क्योंकि किसी से बंध बना सकता है, इसका नाम हो जाएगा मेथिल। क्या नाम हो जाएगा? मेथिल। मतलब जो भी हमारे पास एल्केन ग्रुप है उससे एक हाइड्रोजन विस्थापित कर रहे हैं तो हमें एल्किल, एल्किल ग्रुप मिल रहा है। इसके बाद हम एथेन की बात करें बच्चों, एथेन में सी टू एच दो दूनी चार दो छह, इसमें से एक हाइड्रोजन निकाल दो तो सी टू एच फाइव, इसका नाम हो जाएगा बच्चों एथिल। बहुत प्रचलित नाम है, इनको तो आप बार बार हजारों बार देखोगे इस चैप्टर में, बार बार देखोगे। एथिल मेथिल तो मिल, methyl chloride, methyl bromide, methyl iodide, ethyl chloride, ethyl bromide, ethyl fluoride, ethyl iodide, खूब सारा ज्यादा ज्यादा मात्रा में आप देखोगे इन चीजों को। प्रोपिल वगैरह कम ही दिखेगा। जैसे प्रोपेन, प्रोपेन का कोई नाम पूछे तो कहोगे कार्बन की संख्या तीन और हाइड्रोजन तीन उना छह दो आठ हो जाएगा। इसमें से एक हाइड्रोजन निकाल दो तो सी थ्री एच सेवन हो जाएगा और यही आपका प्रोपिल हो गया। मतलब कोई भी हमारे पास एक एल्केन ग्रुप है, उससे यदि एक हाइड्रोजन निकाल दिया जाए तो जो ग्रुप मिलता है उसे हम एल्किल ग्रुप के नाम से जानते हैं। ठीक है, एल्केन समूह से एक हाइड्रोजन विस्थापित करने पर हमें एल्किल समूह प्राप्त हो जाता है। जैसे बच्चों आपको यहां पर देखना, मीथेन से एक हाइड्रोजन निकाल मेथिल, एथेन से एक हाइड्रोजन निकाल दी एथिल, ठीक है, प्रोपेन से एक हाइड्रोजन निकाल दी प्रोपिल, ब्यूटेन से ब्यूटिल, पेंटेन से पेंटिल, इस तरह से हेक्सेन से हेक्सिल हो जाएगा, हेप्टेन से हेप्टिल हो जाएगा। मतलब एल्केन ग्रुप बन रहा है तो एल्किल ग्रुप आपसे वैसे ही बन रहा है। सीधा फंडा है कि एक हाइड्रोजन हम निकालते हैं तो हमें एल्किल ग्रुप मिल जाता है, परेशान होने की जरूरत नहीं है। ठीक, कोई दिक्कत तो नहीं, यहां तक चीजें क्लियर है। अब हम बात करते हैं बच्चों असंतृप्त हाइड्रोकार्बन की। असंतृप्त हाइड्रोकार्बन जिसमें द्विबंध या तीन बंध हो, द्विबंध या तीन बंध हो, सीधा द्विबंध युक्त तीन बंध युक्त। जैसे मैंने आपसे कहा कि एक आपका है एल्कीन, एल्कीन का सूत्र होता है C N H two N, और दूसरा होता है बच्चों एल्काइन, एल्काइन का होता है C N H two N में दो घटा दो। बड़ी समस्या है यार। एल्केन जो आपका संतृप्त था इसका सूत्र था C N H two N plus two, इसमें प्लस दो जोड़ते थे, फिर दो हटाए, फिर दो हटाए और दो कम कर दिए। भाई इससे दो कम किए तो ये मिला, फिर इससे दो कम किए तो ये मिला।
ठीक है, एल्कीन का दूसरा नाम ओलिफिन्स, ठीक है, और एल्काइन का एसिटिलीन। एक चीज हमेशा ये चीज भी आप याद करके रखना कि जो पैराफिन है वो एल्केन समूह है, क्योंकि कई बार आपको मिलेगा कि इस प्रकार के अभिक्रिया से हमें पैराफिन प्राप्त होता है। अब लोगों को यही नहीं पता कि पैराफिन है क्या, ओलिफिन्स है क्या, एसिटिलीन है क्या। तो ये एल्काइन एल्कीन की बात करते हैं। तो एल्काइन या एल्कीन, कार्बन कार्बन के बीच द्विबंध है तो एल्कीन, कार्बन कार्बन के बीच तीन बंध है तो एल्काइन होता है। अब इसमें कुछ किसी प्रकार से भटकने की जरूरत है नहीं। अब जैसे मैं कह दूं कि भाई साहब ये C N H two N है, कार्बन की संख्या छह रख दो तो सी सिक्स एच ट्वेल्व, इसका नाम क्या हो जाएगा, तो हेक्सीन हो जाएगा, सबको पता है। अभी मैं इससे कहता हेक्साइन बताओ तो सी सिक्स एच ट्वेल्व में मतलब दो घटा दो तो ये हो जाएगा हेक्साइन। ठीक है, तो एल्कीन एल्काइन के बारे में थोड़ा बहुत जानना जरूरी है, बाकी आप लोग इतना समझदार हो। अब हमने कहा था कि जो हाइड्रोकार्बन ही दो भाग हैं, एक संतृप्त, सॉरी एक संवृत और एक विवृत। विवृत मतलब खुला, संवृत मतलब बंद। संवृत का मतलब होता है बंद। कि इन हाइड्रोकार्बन कार्बन परमाणु आपस में जुड़ करके बंद श्रृंखला का वलय बनाते हैं। और आपके ट्वेल्थ क्लास में मेन जो है बच्चों वो है बेंजीन रिंग, छह कार्बन का एक बंद श्रृंखला है। देखो भाई ये बेंजीन रिंग है छह कार्बन का, ये नेफ्थेलिन है, ये दो बेंजीन रिंग आपस में जुड़ गए, यहाँ पे तीन बेंजीन रिंग आपस में जुड़े हैं। कहने का मतलब कार्बन की संख्या बेंजीन रिंग इनको मैं नहीं कह सकता, लेकिन समझने के तरीके में बता रहा हूं। ये बेंजीन रिंग है, छह कार्बन का समूह है, इसमें कितना छह कार्बन प्लस चार कार्बन और फिर छह कार्बन चार कार्बन चार कार्बन, मतलब इस प्रकार से इनका हम सूत्र निकाल सकते हैं। लेकिन ये एक प्रकार से एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन है और एरोमेटिक से ही ध्यान रखिएगा, इसी एरोमेटिक से ही बनता है एरीन ग्रुप। क्या बनता है? एरीन ग्रुप। और हैलोजन जुड़ता है तो हैलो एरीन बन जाता है। ये हमारा जैसे बेंजीन रिंग है ना, ये हमारा एक प्रकार से एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन है। इसी एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन से हाइड्रोजन निकाल करके जब हैलोजन जोड़ देंगे, हाइड्रोजन को निकालेंगे और हैलोजन जोड़ेंगे तो आपका कहलाएगा बच्चों हैलोएरीन। फिलहाल यदि मैं आपसे कह दूं कि चक्रीय हाइड्रोकार्बन या संवृत श्रृंखला वाले या बंद श्रृंखला वाले हाइड्रोकार्बन क्या हैं, तो जिनमें कार्बन और कार्बन के बीच ऐसा बंध बने कि वो एक बंद श्रृंखला बना ले, एक बंद संरचना बना ले। एक चक्रीय में जैसे साइक्लोप्रोपेन हो गया तीन कार्बन का, साइक्लोब्यूटीन डबल बांड है इसलिए ईन लगा है, यहां पर भी पेंटीन है पांच कार्बन का है, साइक्लोपेंटीन है, ठीक है। साइकिल के साइकिल का पहिया कैसे होता है? गोल गोल होता है, मतलब एक बिल्कुल एकदम कहीं पे खुला हुआ नहीं रहता है, एकदम ज्वाइंट रहता है। इसलिए यहां पर देखो आप घूम जाओ पूरा ज्वाइंट है, यहां पर घूम जाओ पूरा ज्वाइंट है। साइक्लोहेक्सेन है, इसको आप बेंजीन रिंग नहीं कह सकते भाई साहब, ये हेक्सेन है, सब में सिंगल बॉन्ड है। यहाँ पे डबल बॉन्ड इसलिए ब्यूटीन, यहाँ पर डबल बॉन्ड इसलिए पेंटीन, ठीक है। तो ये एक चक्री हो गया। इसी प्रकार द्विचक्री, तो इसे आप लोगों को तैयार करना तो कर सकते हैं, लेकिन बच्चों यदि नहीं करना है तो मत करिए, लेकिन इन चीजों को आपको पढ़ना पड़ेगा। एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन ये तो आपके सिलेबस में रहेगा, एरोमेटिक से ही पूरा काम कहानी होगा, ठीक है। अभी इतना ही आज के लिए बच्चों। अब मैं बात करता हूं थोड़ा सा यहां पे हैलोएल्केन्स और हैलोएरीन के बारे में, ठीक है। जब बच्चों एरीन ग्रुप में हैलोजन जुड़ेगा, एल्केन का जैसे मान लीजिए मैं कहता हूं मीथेन है, ठीक है, मीथेन में सी एच फोर है, एक हाइड्रोजन निकाल दो और एक क्लोरीन जोड़ दो, तो ये बन जाएगा सी एच थ्री और आपका यहां पे, ठीक है, क्लोरीन जुड़ जाएगा और एच जो है सी एल से जुड़ करके आगे बाहर निकल जाता है। इसके बारे में बात करेंगे, लेकिन फिलहाल अभी यहां पर देखो ये हैलोजन तत्व और एल्केन समूह में जुड़ा है, इसलिए कहलाए हैलोएल्केन। यानी जो भी हमारे पास हैलोजन समूह होगा उसमें से हाइड्रोजन परमाणु को निकालकर उतने ही हैलोजन परमाणु जुड़ जाए तो जो बनने वाला यौगिक है, जो प्राप्त यौगिक होता है, वो हैलोएल्केन कहलाता है। यानी एल्केन में से एक या एक से अधिक हाइड्रोजन परमाणु को विस्थापित कर उतने ही हैलोजन परमाणुओं का जुड़ना हैलोएल्केन कहलाता है। इसी प्रकार जब हम हैलोएरीन के बारे में बात करेंगे बच्चों, तो हैलोएरीन में आपको ये समझाएंगे कि एरीन समूह से हाइड्रोजन परमाणु निकलकर उसमें हैलोजन तत्वों का जुड़ना और प्राप्त जो यौगिक होगा वो हैलोएरीन कहलाएगा। फिलहाल आज का बेसिक था, उम्मीद करता हूं आप लोग तैयार कर लेंगे, स्क्रीनशॉट ले लेना। अगला लेक्चर जो आएगा वो पूरा हैलोएल्केन का प्रकार, हैलोएल्केन का नामकरण, फिर इसके बाद हैलोएल्केन के बनाने की विधियों के बारे में चर्चा करेंगे। तो क्रम से आपको प्लेलिस्ट में वीडियो मिलता रहेगा। पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसका नोट्स लेना है तो कंटेक्ट नंबर है छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, नोट्स ले सकते हैं। डिस्क्रिप्शन पे ऐप का लिंक होगा। हाँ बच्चों, छोटा सा अमाउंट रहता है चार्ज। कुछ बच्चे कहते हैं सर आप बताते नहीं हैं और आप नंबर दे देते हैं। नंबर देता हूं बच्चों, एक छोटा सा सहयोग होता है आपकी तरफ से और हमारा पूरा हंड्रेड परसेंट सिलेबस आपको दिया जाता है ताकि आपकी प्रॉपर रूप से तैयारी हो सके। थोड़ी सी अमाउंट रखने का पीछे थोड़ी बहुत बच्चों आप सबको पता है कि भाई जीवन निर्वहन के लिए एक आर्थिक सहयोग की जरूरत पड़ती है, इसीलिए छोटा सा अमाउंट रखा जाता है जिसमें हम भी अपना समय दे करके बेहतर से बेहतर कंटेंट बनाने की कोशिश करते हैं। बाकी वीडियो फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप यूट्यूब पे फ्री में पढ़िए। अभी तक हमने किसी प्रकार से पेड कोर्स का लॉन्च नहीं किया है। ओके बच्चों, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।